शादी के बाद परिवार के सदस्य बेटी की जिंदगी में जहर घोलने का कार्य करते हैं। समझाने के बजाय लड़की को बढ़ावा दिया जाता है, जिससे वो ससुराल में चैन से नहीं रह पाती और पति पत्नी के संबंधों में दरार आ जाती है। रविवार को 35 दंपत्ति की काउंसलिंग कराई गई, जिसमें तीन दंपत्ति का समझौता कराया गया, जबकि दो मामलों में मुकदमे के आदेश किए गए।
परिवार परामर्श केंद्र में अजीबोगरीब मामले सामने आ रहे हैं। परामर्श केंद्र में पति पत्नी की काउंसलिंग कराई जाती है, लेकिन दंपति संपत्ति की कहानी सुनाने लगते हैं। इस तरह के मामलों को सुन काउंसलर भी हैरान रह जाते हैं। पति पत्नी के संबंधों में दरार आने पर परिवार के लोग बेटी को समझाने के बजाय बढ़ावा दे रहे हैं।
परिवार परामर्श केंद्र पर लगभग मामला एक ही तरह के रोज आते हैं कि पति पत्नी या तो झगड़ा करके आते हैं या पति पत्नी के बीच में संबंध ठीक है तो अपने माता पिता से थोड़ा संपत्ति का विवाद के कारण भी आज चार पांच फाइलें मिली हैं जो ये कर कर दी, इसको जो है बंद कर दिया गया, इसलिए कि यहाँ संपत्ति के मामले का निस्तारण हम लोग नहीं करते हैं। जो विवाद है, जैसे इसमें बहुत सारे हमने एक विवाद देखा कि दो माताओं के बीच में चल रहे संघर्ष के कारण दो एक परिवार बिगड़ गया, जो दोनों बहुत हाई मतलब हाई मतलब बहुत हाई क्वालिफाइड हैं, दोनों डॉक्टर्स हैं। और ऐसी स्थिति में ये जो परिवार, जिस परिवार में माँ का ऑब्जेक्शन लग रहा है या माँ का उसमें दखल है, ऐसे परिवार हमेशा मतलब बिगड़ते नज़र आ रहे हैं, बनते नज़र नहीं आ रहे हैं।
काउंसलरों ने शादी के बाद नवविवाहिता दंपति के संबंध टूटने के लिए लड़कियों के परिजनों को जिम्मेदार ठहराया है। इसमें अहम भूमिका मां की होती है। मोबाइल पर बात करते समय बेटी को समझाने के बजाय उल्टा सीधा भर दिया जाता है। काउंसलिंग के दौरान भी मां बेटी को नहीं बोलने देती। मां खुद बेटी के पति और ससुरालीजनों की कमियां बताने लगती है।
हाँ, मोबाइल कई पकड़े गए हैं जो कि वो लड़की लड़के तीन महीने चार महीने किसी और के संसर्ग में रह रहे हैं। और इस तरह से अभी आज एक लड़के ने पकड़ा, वो लड़की आई थी एफआईआर कराने के लिए, लड़के ने कहा कि हमारे पास ये प्रूफ है, उसको लगा करके उनको दे दिया गया है कि वो अपना एफआईआर कराना चाहती थी, लेकिन उस एफआईआर को रोक दिया गया, इसलिए कि लड़की उसमें हम लोगों के नज़र में लगा कि वो ठीक नहीं है, तो उसको जो है उस लड़के का प्रमाण लगा करके उनको पत्रावली को यहाँ दे दिया गया परिवार परामर्श के, के, के जो प्रभारी हैं कि इस पत्रावली में कोई मतलब इस तरह का विवाद हो जहाँ पति पत्नी का वास्तविक झगड़ा हो तो हम उसका जो है झगड़े का निपटारा करें। इस तरह से बहुत कम केस आते हैं जहाँ माता पिता भाई बहन और संपत्ति के झगड़े हैं वो ज़्यादा आ रहे हैं। अब।
पुलिस लाइन परिवार परामर्श केंद्र प्रभारी सब इंस्पेक्टर अपूर्वा चौधरी की देखरेख में काउंसलिंग कराई जा रही है। रविवार को अट्ठानवे फाइलों पर काउंसलिंग होनी थी, लेकिन 35 दंपति की काउंसलिंग की गई, जिसमें तीन दंपति का समझौता कराया गया, जबकि दो मामलों में मुकदमे के आदेश दिए गए हैं। परामर्श केंद्र में दंपति की संख्या कम होने के बजाय दिनों दिन बढ़ती ही जा रही है। आपसी सामंजस्य की कमी के चलते परिवार बिखर रहे हैं। Sea News के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।
Agra के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।